इंडिया की नमबर वन वीरेबल स्मार्ट वोच ब्राइंड नोईज ने अपनी एक और नहीं स्मार्ट वोच नोईज कलर फिट अल्ट्रा को इंडिया में इंट्रिजूस कर दिया है 16th of July को इसकी 1st sale है 10am से Amazon पे अगर आप इंट्रेस्टेट हैं smart watch को buy करने में लिंक्स मिल जाएगे description में वहाँ जाकर आप चेक आउट कर सकते हैं 16th of July को तो आज हम बात करेंगे इसी smart watch की price के बारे में कि किस price segment पे इंडिया में मिलेगी 1st sale में उसके बाद इसकी price obviously बढ़ने वाली है तो first sale में अगर आप इंट्रेस्टेट है तो इसको buy कर सकते हैं तो सबसे बहले बात करते हैं इसके specs के बारे में तो smart watch के अंदर आपको 1.75 inch की true view HD display देखने को मिलने वाली है जो की 2.5D curved display होगी bezel less design के साथ में आने वाली है अब जो display की quality है वो obviously काफी ज़्यादा अच्छी होने वाली है क्योंकि noise वालो ने इस बार इसकी display को जो है वो काफी ज़्यादा highlight किया है काफी बड़ी display के इंदर provide की गई है एक time में जो Nokia के phone साथ इसके उन में 1.75 inch की displays देखने को मिलती थी काफी अच्छा होने वाला स्मार्ट वाच का तो looks के मामले में काफी अच्छी स्मार्ट वाच होने वाली है बात करें इसके sensors के बारे में तो basically स्मार्ट वाच है आपको सभी useful sensors के साथ में देखने को मिलेगी like 24 x 7 real time heart ear monitoring smart watch में आपको मिल जाएगी उसी के साथ यह स्मार्ट के sensor के साथ में आएगा stress level monitoring इसके अंदर आपको मिलने वाली है sleep measurement system smart watch के अंदर आपको मिलने वाला है और भी stress level monitoring वगएरा यह सब में आपको बता चुका हूँ तो यह काफी सारी चीज़ें इसके अंदर आपको मिलने वाली है 60 plus sports mode के साथ में smart watch आने वाली है जिन में indoor cycling outdoor cycling cricket yoga यह सारे included है और यह सारे फीचर जो है इसके अंदर आपको मिलने वाले है उसी के साथ यह smart watch ip68 water resistant होने वाली है तो इसको पहन कर सकते हैं बट diving वगएरा नहीं कर पाएंगे क्योंकि पानी के अंदर जाला देता कि survive नहीं कर पाएंगी बट हाँ swimming आप कर सकते हैं तो यह काफ सब्सक्राइब कर सकते हैं जो काफ अची बात लगी है मुझे यह screen lock को भी support करता है साथ ही इसके अंदर एक और यहां पर नई चीज इंक्लूड की गई है stock market update जी हां जो की OTA update के थ्रू जो है इसके अंदर डाल दियता हैगा बट फिलाल नहीं है जब भी OTA update इसका next आएग तो basically smartwatch one time के single charge में आपको nine days का backup देने वाली है heavy users में जो काफ अची बात होने वाली है इतनी बड़ी display होने के बावजूद भी इसके अंदर आपको काफ अची यहां पर battery life देखने को मिलने वाली है तो यह सारे features आपको smartwatch के अंदर मिलने वाले है अब बात करते smartwatch की price की बा यहां पर रहने वाली है 35-4000 के around 35-4000 के around 35-4000 के around यह स्मार्ट वाच रहने वाली है उससे ज़्यादा इसकी price नहीं जाएगी तो यह smartwatch एक किले smartwatch होने वाली है और काफी सारी smartwatch इसको यह टकर देने वाली है काफी सारी को beat करने वाली है तो आप भी smartwatch का wait कर रहे है let me know in comment section वीडियो कर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चनल पर पहली बार विजिट कर रहे है तो प्लीज चनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आपने top 5 best smartwatches under 5000 की वीडियो नहीं देखी है तो वह आगर आप देख सकते हैं लिंक्स आपको मिल एग वाई भाई टेक यूँ तेक के यूँ तेक यूज़ तेक यूँ तेक यूँ तेक यूँ एव फैमिली बढग